सो हेलो गाइज, मेरा नाम है Sajid Saifie and you are watching technical Saifie. And guys, अपने मोबाइल से आप लैपटॉप के अंदर या फिर अपने लैपटॉप से अपने मोबाइल के अंदर डेटा ट्रांसफर करने के लिए आज के इस दौर में अगर आप Data Cable का यूज़ करते हैं तो आप टेक्नोलॉजी के हिसाब से बहुत ज़्यादा पीछे हैं। Because आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मेथड बताने वाला हूं जिसके जरिए आप बहुत ही सुपर फास्ट स्पीड के अंदर अपने मोबाइल से अपने लैपटॉप के अंदर और अपने लैपटॉप से अपने मोबाइल के अंदर डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। यस गाइज, यहाँ Android ने Nearby Share को पीसी के लिए भी लॉन्च कर दिया है। अभी ये बीटा वर्जन के अंदर है। आप गूगल में टाइप करके Nearby Share को अपने पीसी के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं Android की ऑफिशियल वेबसाइट से। और उसके बाद अपने पीसी में डाउनलोड करने के बाद Nearby Share एप्लीकेशन को आप बहुत ही ईजिली अपने किसी भी Android मोबाइल से अपने लैपटॉप के अंदर बड़ी से बड़ी फाइल को बहुत ही सुपर फास्ट स्पीड के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं, एकदम बिना किसी झंझट के। और ठीक इसी तरह से आप अपने लैपटॉप या फिर अपने पीसी से अपने मोबाइल के अंदर बड़ी से बड़ी फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं, वो भी जस्ट एक क्लिक के अंदर। इसके लिए आपको किसी तरह की कोई Data Cable की ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए आपको कुछ सिंपल से स्टेप फॉलो करने हैं। सिंपली आप वेबसाइट पे जाइए, पीसी के अंदर अपने Nearby Share एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए और Android मोबाइल के अंदर ये ऑलरेडी पहले से ही होता है। सिंपली आपको Android मोबाइल से लैपटॉप के अंदर डेटा ट्रांसफर करने के लिए आपको केवल शेयर बटन पर टैप करना है। किसी भी फाइल को प्रेस एंड होल्ड कीजिए और शेयर बटन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद सबसे पहला जो ऑप्शन आपको Nearby Share देखने को मिल रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके पीसी का जो मॉडल है वो आपको आपके मोबाइल के अंदर शो हो जाएगा और आप सिंपली उस पर टैप कीजिए और टैप करने के बाद एक ही क्लिक के अंदर आपका जो डेटा है वो आपके लैपटॉप या फिर पीसी के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक इसी तरह से आपको अपने पीसी के अंदर स्टेप फॉलो करने हैं और उसके बाद आपका जो डेटा है वो आपके पीसी या फिर लैपटॉप से आपके मोबाइल के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। खैर दोस्तों, अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि अभी आज से पहले अपने मोबाइल से अपने लैपटॉप के अंदर और अपने लैपटॉप से अपने मोबाइल के अंदर डेटा ट्रांसफर करने के लिए आप, आप किस तरह का मेथड यूज़ करते थे। प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना और आप अपना जो एक्सपीरियंस है Nearby Share का वो भी कमेंट करके बता सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो खैर दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।